हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम railway bridge और टनल के छठवें चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है रेल पथ सिग्नल, ठीक है, ट्रैक सिग्नलिंग, ठीक है। railway पथ में कौन-कौन से सिग्नल यूज किए जाते हैं, ठीक है, इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता दूंगा और थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, आपको पता ही है, आपको पढ़ना है, ठीक, और मेरा काम है आपको कंटेंट प्रोवाइड करना, ठीक। रेल सिग्नल या संकेतन क्या होता है, track signal क्या होता है, railway के पथ पर जो रेल लाइन्स होती हैं उनके पथ पर जो सिग्नल लगाए जाते हैं वो क्या होता है, उनके बारे में बताया गया है। पहले क्या होता था, पहले पुलिसकर्मी सिग्नल का काम करते थे और अब वही काम सिग्नल करता है, ठीक। तो ये वीडियो रोकिए और इसको पढ़िए, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं सिग्नल के उद्देश्य। railway पथ पर जो सिग्नल लगाए जाते हैं उसके उद्देश्य क्या हैं, ये आठ उद्देश्य हैं, आठों को आप अच्छे से रीड कीजिए, ठीक। सिग्नल के प्रकार, ये इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। सिग्नल कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का सिग्नल होता है, एक हस्त सिग्नल, दूसरा कोहरा सिग्नल और तीसरा स्थिर सिग्नल, ठीक। इसको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं हस्त सिग्नल क्या होता है। बिल्कुल थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, आप इनको पढ़ लीजिए तीनों सिग्नल के बारे में। प्रकार के अनुसार सिग्नल कितने प्रकार के होते हैं, जिसमें जो सेमाफोर सिग्नल है ये इंपॉर्टेंट है पहला, ठीक। वैसे तो प्रकार के अनुसार आठ प्रकार के होते हैं, लेकिन पहला जो सिग्नल है वो इंपॉर्टेंट है। स्थिति के अनुसार चार प्रकार के होते हैं, विशेष सिग्नल चार प्रकार के होते हैं, ठीक। उसके बाद अब हम बात करते हैं सेमाफोर रोक या सिग्नल। पहला सिग्नल जिसको हमने इंपॉर्टेंट बताया, इसको आप अच्छे से रीड कीजिए, ठीक। ये आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका चित्र भी आप अच्छे से समझिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। कार्य प्रणाली भी, ठीक। बाकी सारे सिग्नल आप रोक करके वीडियो पढ़ लीजिए, ठीक। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य आपको कंटेंट प्रोवाइड करना है, ठीक है। मैं इस वीडियो से आपको railway bridge और टनल का कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ। जिन बच्चों के पास किताब नहीं है उनके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है, उनको कंटेंट मिल रहा है। आप वीडियो रोकिए और इनको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक है। और अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका वीडियो आपको बना करके डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये वीडियो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। आप वहां से जा कर के हमारे railway and bridge का एंड टनल का सारे लेक्चर देख सकते हैं। मैंने सभी लेक्चर्स डाले हैं rbt के, ठीक है। और वीडियो रोक करके इनको अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक, क्योंकि ये बिल्कुल थ्योरेटिकल चीज़ें हैं। इसमें आप जब तक पढ़ेंगे नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे। आप इनको वीडियो रोक करके पढ़िए और समझिए, ठीक है। ये बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, ठीक। इसमें मुझे नहीं लगता को आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आएगी, और अगर नहीं समझ में आती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका अलग वीडियो बना के डाल दूंगा, ठीक, जो नहीं समझ में आएगा आपके, ठीक है। वीडियो रोक करके अंतःपासन व्यवस्था क्या होती है इसको पढ़िए अच्छे से। अंतःपासन के सिद्धांत क्या होते हैं इनको भी पढ़िए, समझिए, चित्र देखिए, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट होगा उसको मैं बता दूंगा। ये सब केवल आपको पढ़ने के लिए ज़रूरी है, आप पढ़ लीजिए, आपको पता होना चाहिए बस। आपके एग्जाम में ये बहुत कम पूछा जाता है, ठीक है। ये सब आते नहीं आपके एग्जाम में, बस आप पढ़ लीजिए, आपको नॉलेज हो जाए, ठीक। जो चीज़ आता है उसको मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। पूर्ण ब्लॉक प्रणाली क्या होती है इसको भी आज अच्छे से रीड कीजिए, समझिए, अपनी नॉलेज को बढ़ाइए, ठीक है। इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य आपको rbt के कंटेंट प्रोवाइड करना है, ठीक। स्वचालित सिग्नल क्या होते हैं उसके बारे में बताया गया, देखिए इसको समझिए। गौ झटकर क्या होता है इसके बारे में बताया गया, रीड कीजिए, समझिए। तो इस प्रकार से आपका ये छठवां चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में सातवें चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है स्टेशन तथा यार्ड, ठीक है। स्टेशंस क्या होते हैं, यार्ड क्या होते हैं, ठीक है। इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, इसको ज़रूर देखिएगा, इसको मिस मत कीजिएगा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के सभी वीडियो देखिए। जय हिंद, जय भारत।